हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आज Digital Help Hindi के एक नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि स्टेट बैंक का हम लोग atm का न्यू pin कैसे जनरेट करेंगे। तो सिंपली atm मशीन में आपको जाना है और आपका जो atm है, जो कार्ड है, वो मशीन में डाल देना है। और atm मशीन में डालने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे नीचे में आपको pin जनरेशन का एक ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है। तो देख सकते हैं अकाउंट नंबर डालने के बाद कंफर्म पे क्लिक करना है। फिर आपके अकाउंट में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर आपको यहाँ पे फिल करना है और मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड डालने के बाद यहाँ पे कंफर्म पे आपको क्लिक करना है। तो देख सकते हैं कंफर्म हो चुका है। फिर एक बार और आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी किस प्रकार का होगा मैं आपको यहाँ पे डिस्प्ले पे शो कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना कार्ड निकाल लेना है और कार्ड निकालने के बाद आपको फिर से अपना कार्ड इंसर्ट करना है। जैसे ही आ, आप कार्ड इंसर्ट करेंगे तो कार्ड डालने के बाद आपके पास फिर से बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। दोस्तों आपके पास जो pin आएगा उसमें जो आपका pin होगा वो इंग्लिश में लिखा होगा, जैसे जैसे टू फोर थ्री ऐसे करके इंग्लिश में लिखा होगा, वो आपका नंबर होगा। उसके बाद कार्ड डालने के बाद यहाँ पे banking पे आप क्लिक करेंगे और banking पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ, कोई भी दो डिजिट यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद येस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके नंबर पे जो आ, आया है pin चार अंक का, वो pin यहाँ पे डाल देना है। सिंपली वो pin यहाँ पे जैसे ही आप डाल देंगे तो pin डालने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको pin चेंज का एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि pin चेंज के पे क्लिक करके और आपको जो भी न्यू pin बनाना है वो यहाँ पे डाल लेना है। दोस्तों मैंने न्यू pin डाल दिया है। फिर उस वही pin दोबारा से यहाँ पे इंटर कर देना है और उसके बाद जैसे ही आप pin इंटर करेंगे उसके बाद उसको वैसे ही छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको शो होगा your transaction has been proceed, please wait. आपको थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे your pin has been change successfully का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपका pin आपने जो नया pin आपने डाला होगा वही आपका pin यहाँ पे बन जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो चैनल को प्लीज़ हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे चैनल की जो भी लेटेस्ट अपडेट हो वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मैंने इस वीडियो में आपको प्रॉपरली समझा दिया कि आप कैसे state bank of india का pin आप atm मशीन में जाकर बना सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।